हेलो स्टूडेंट, मैं शाइन लूथरा। आज हम करेंगे क्लास सेवन का chapter number two fraction and decimal की एक्सरसाइज 2.3, जिसका फर्स्ट फर्स्ट क्वेश्चन है find 12 divided by three upon four. आप यहाँ पे साइन देख रहे हैं कौन से हैं, ये डिवाइड किया, तो इसमें हमें क्या करना है, इसमें हम इसको डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो ये हमारी जो है क्लास सेवन की जो न्यू बुक है उसका न्यू एडिशन है हमारा, उसके अंदर हमारी एक्सरसाइज है 2.3। इसमें टोटल हमारे क्वेश्चन है फोर। तो ये सभी क्वेश्चन जो है आप अपनी बुक के साथ मैच कर सकते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन।
तो फर्स्ट है हमारा ट्वेल्व, यहाँ पे क्या है डिवाइड और उसके बाद थ्री अपॉन फोर। तो जब भी हम फ्रैक्शन के अंदर हमें डिवाइड का साइन दिया होता तो हम करते तो क्या है मल्टीप्लाई ही करते हैं। तो जो हमारी राइट हैंड साइड पे जो भी हमारा फ्रैक्शन होता है वो हमेशा रेसिप्रोकल हो जाता है, यानी कि जो डिनोमिनेटर है वो न्यूमिनेटर बन जाता है, जो न्यूमिनेटर है वो डिनोमिनेटर बन जाता है। थ्री अपॉन फोर का फोर अपॉन थ्री हो जाएगा। अब हम इसको जो है हमारे साइन चेंज हो जाएंगे, डिवाइड से मल्टीप्लाई में चेंज हो जाएगा। अब हम इसको जो है क्या कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं, लेकिन जो कटता है हम उसको काट देंगे। जैसे थ्री वन जा थ्री और थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो क्या हो गया फोर फोर जा सिक्सटीन आ जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पे देखो फोर्टीन, फिर डिवाइड है फाइव अपॉन सिक्स, तो ये फाइव अपॉन सिक्स का सिक्स अपॉन फाइव बन जाएगा। और फोर्टीन सिक्स का क्या होता है एटी फोर अपॉन में फाइव, ठीक है। ये हमारा कट नहीं सकता इसलिए हम इसको कट नहीं करेंगे। सिर्फ उन्होंने हमें फाइंड करने के लिए बोला है, तो मतलब हमें सिर्फ इसके अंदर डिवाइड करना है, हमें कोई इसको मिक्स फ्रैक्शन में नहीं लिखना, ठीक है। इसका थर्ड वाला देखो एट, फिर divide divided by seven upon three, तो थ्री अपॉन सेवन हो जाएगा इसका। एट थ्री जा ट्वेंटी फोर अपॉन में सेवन, क्योंकि जो कट सकता है उसको हम पहले कट कर देंगे, जो नहीं कट हो सकता उसको हम वैसे ही मल्टीप्लाई करके लिख देंगे। एट अपॉन थ्री का यहाँ पे थ्री अपॉन एट हो जाएगा, ये देखो यहाँ पे कट जाएगा, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, तो थ्री अपॉन टू आ गया, ठीक है। अब इसका फाइव देखो, थ्री फिर divide two is to three, one upon three मतलब थ्री को टू से मल्टीप्लाई वन प्लस कर देंगे, थ्री टू जा सिक्स और वन सेवन, सेवन अपॉन में थ्री। तो यहाँ पे देखो हमारा जो है क्या हो जाएगा, सेवन अपॉन थ्री का हो जाएगा थ्री अपॉन में सेवन, थ्री थ्री जा नाइन अपॉन में सेवन, ठीक है। अब फाइव डिवाइड फिर three is to four upon में सेवन, तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन में हम फोर प्लस करेंगे, ट्वेंटी फाइव अपॉन में सेवन हो जाएगा। ट्वेंटी, आप देखो ये ट्वेंटी फाइव अपॉन में सेवन का क्या हो जाएगा, seven upon twenty five, reciprocal होता जा रहा है हर एक के अंदर। अब यहाँ पे हमारा कट जाएगा, फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो सेवन अपॉन में फाइव आ जाएगा। अब हम इसका क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे। क्वेश्चन नंबर टू है find the reciprocal of each of the following fraction. अब हमें हमें कुछ भी नहीं करना, बहुत सिंपल है, सबके अंदर जो है ना हमें रेसिप्रोकल करना है, ठीक है। डिनोमिनेटर को न्यूमिनेटर, न्यूमिनेटर को डिनोमिनेटर करना। उसके बाद क्या है, classify the reciprocal as a proper fraction Improper fraction and whole fraction. हमें बताना है कि ये कौन सा प्रॉपर है, कौन सा इम्प्रॉपर है, कौन सा होल फ्रैक्शन है। ठीक है, तो पहले हमने थ्री अपॉन सेवन का जब सेवन अपॉन थ्री किया तो ये हमारा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन हो गया। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में क्या होता है, न्यूमिनेटर हमेशा बड़ा होता है डिनोमिनेटर से, तो इसलिए हमारा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन हो गया। फाइव अपॉन एट का हो जाएगा एट अपॉन फाइव, यहाँ पे भी हमारा न्यूमिनेटर बड़ा है डिनोमिनेटर से, इसलिए ये भी हमारा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन हो गया। अब नाइन अपॉन सेवन का हो जाएगा सेवन अपॉन में नाइन। अब यहाँ पे क्या हमारा डिनोमिनेटर बड़ा है न्यूमिनेटर से, इसलिए हमारा प्रॉपर फ्रैक्शन है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा सिक्स अपॉन में फाइव। सिक्स अपॉन में फाइव का क्या हो जाएगा, फाइव अपॉन में सिक्स। यहाँ पे भी हमारा डिनोमिनेटर बड़ा है न्यूमिनेटर से, इसलिए भी ये भी हमारा प्रॉपर फ्रैक्शन हो गया। ट्वेल्व अपॉन सेवन का हो जाएगा सेवन अपॉन में ट्वेल्व, तो ये भी हमारा प्रॉपर फ्रैक्शन है क्योंकि इसमें भी डिनोमिनेटर बड़ा है न्यूमिनेटर से। रेसिप्रोकल अब है वन अपॉन एट। अब वन अपॉन एट का हमारा हो जाएगा, देखो वन अपॉन एट को जब रेसिप्रोकल करेंगे तो एट हो जाएगा वो, तो ये क्या हो गया हमारा होल नंबर आ गया, एट आ गया ना, तो एट क्या है हमारा होल नंबर है, फ्रैक्शन में तो नहीं है ये। वन अपॉन एट का क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा, तो ये हमारा होल नंबर हो गया। ऐसे ही यहाँ पे वन अपॉन इलेवन को जब हम रेसिप्रोकल करते हैं तो वन अपॉन इलेवन का जब हो जाएगा इलेवन, तो ये भी हमारा क्या हो गया, होल नंबर हो गया।